लालची कुत्ते की कहानी एक गांव में एक लालची कुत्ता रहता था, वो गांव में घूम घूम कर खाने की तलाश करता था, वो इतना लालची था कि उसे जितना भी खाने के लिए मिलता था, उसे कम ही लगता था गाव के दूसरे कुट्टों के साथ पहले उसकी अच्छी दोस्ती थी लेकिन उसकी इसादत की वज़े से सभी उससे दूर रहने लगे लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ा उसे सिर्फ अपने भाजन से मतलब था कोई ना कोई आते जाते उसे खाने के लिए कुछ ना कुछ देही देता था उसे जो खाने को मिलता उसे वो अकेले ही चट कर जाता एक दिन उसे कहीं से एक हड़ी मिल गई हड़ी को देख कर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा उसने सोचा कि इसका आनंद तो अकेले ही लेना चाहिए यह सोचा कर वो गांव से जंगल की ओर जाने लगा रास्ते में वह पुल के उपर से नदी पार कर रहा था तभी उसकी नजर नीचे नदी के छहरे हुए पानी पर पड़ी उस समय उसकी आँखों में सिर्फ हड़ी का लालच था उसे यह भी पता नहीं चला कि नदी के पानी में उसका ही चेहरा नजर आ रहा है उसे लगा कि नीचे भी कोई कुता है जिसके पास एक और हड़ी है उसने सोचा कि क्यूं न उसकी भी हड़ी चीन लूँ तो मेरे पास दो हड़ीयां हो जाएंगी फिर मैं एक साथ दो हड़ीयों के मजे से खा सकूंगा ऐसा सोचा कर वह जैसे ही पानी में कूदा उसके मुँ से हड़ी सीधे नदी में जागिरी मुँ से छुटकर हड़ी के पानी में गिरते ही कुत्ते को होश आया और उसे अपने किये पर पचतावा हुआ कहानी से सीख इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए लालच करने से हमारा ही नुकसान होता है